इस वीडियो में हम आगे कंटिन्यू कर रहे हैं अपने वेव्स के टॉपिक क्लास इलेवेंथ। तो इसमें हमारा पहला टॉपिक है स्ट्रेन क्या होता है, ठीक है। स्ट्रेन ध्यान से समझना। मान लिया हमारे पास एक रॉड है एल लेंथ की और उस पर हमने फोर्स लगा के उसे खींच दिया और उसकी लेंथ कितने से चेंज कर दी, डेल्टा एल से। डेल्टा एल मतलब जो बदलाव आया, ठीक है, वो कम भी हो सकता है और ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। तो स्ट्रेन क्या होता है, जितना बदलाव आया लेंथ में डिवाइडेड बाय जितनी उसकी ओरिजिनल लेंथ थी, कितना बदलाव आया डेल्टा एल, कितनी लेंथ थी एल, तो डेल्टा एल अपन एल क्या हो गया, मीटर से मीटर कट हो गया, तो स्ट्रेन आ गया। समझ आ गया। तो स्ट्रेन किसका रेशियो है, चेंज इन लेंथ, जो लेंथ में बदलाव आया कम ज़्यादा हो सकता है, अपॉन ओरिजिनल लेंथ, और दो, दोनों की यूनिट मीटर है तो क्या हो जाएगा, मीटर से मीटर कट गया, तो स्ट्रेन की कोई यूनिट नहीं होती। तो ये हो गया हमारा स्ट्रेन। अब आ जाते हैं स्ट्रेस पे। स्ट्रेस क्या होता है, मान लिया मैंने एक ब्लॉक पे फोर्स लगाई परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, और कितना एरिया पे लगाई, ए एरिया पे, तो स्ट्रेस किसका रेशियो होता है, फोर्स अपॉन एरिया। ये तो और सिंपल डेफिनेशन है, फोर्स अपॉन एरिया के रेशियो को हम क्या बोलते हैं, स्ट्रेस। और उसकी यूनिट क्या होगी, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। क्यों? क्योंकि फोर्स की न्यूटन होती है और एरिया की क्या होती है, मीटर स्क्वायर, ठीक है। अब बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है हमारा इलास्टिसिटी। इलास्टिसिटी क्या होता है, आज तक हमने पढ़ा है इलास्टिक चीज़ क्या होती है, जिसको खींचो, खींचने के बाद फोर्स हटाती वो अपनी जगह पे आ जाएगी। रबर बैंड को खींचोगे, छोड़ते साथ ही वो वहीं भागेगा। तीर कमान में, कमान को खींचोगे, छोड़ते साथ ही वो वापस भागेगी। तो ये इलास्टिसिटी हमारे दिमाग में ये है, पर इलास्टिसिटी फिजिक्स में बहुत अलग होती है। इलास्टिसिटी का मतलब क्या होता है कि अगर हमने किसी चीज़ को छोड़ा, वो इतनी जल्दी वापस आ गई कि हमें पता ही नहीं लगा। मतलब अगर स्टील की रॉड को मैं खींचूंगा दोनों तरफ से, तो तुम कहोगे कि ये तो इलास्टिक है ही नहीं, क्योंकि ये तो खींची नहीं, बट यही इलास्टिक है। इलास्टिक का मतलब क्या है, खींचा और खींचते हुए इतनी जल्दी वापस आ गई या वो खींची ही नहीं, उसे इलास्टिसिटी बोलते हैं। तो कम से कम टाइम में जो अपनी ही पोजीशन पे वापस आ जाए उसे इलास्टिसिटी बोलते हैं। रबर तो थोड़ा टाइम लेती है, तुम्हें दिखता है कि वो वापस जा रही है, सिकुड़ रही है या फैल रही है। क्या तुम स्टील को पकड़ पाओगे कि वो खींची या दबी? नहीं पकड़ पाओगे। यही इलास्टिसिटी है हमारी। तो इलास्टिसिटी का मतलब क्या है, उल्टा सोचना है इसमें, उल्टा जो हम सोचते हैं उसका उल्टा। तो रबड़ बैंड में और स्टील में कौन ज़्यादा इलास्टिक है, स्टील, क्योंकि फोर्स लगाने पे वो खींची और इतनी जल्दी वापस आ गई कि हमें पता ही नहीं लगा, हमें लगा वो खींची ही नहीं, ठीक है। तो हमारी इलास्टिसिटी किस किस पे डिपेंड करती है, पहले डिपेंड करती है वो स्ट्रेस पे और स्ट्रेन पे। स्ट्रेन अभी हमने पढ़ा था, जो रेशियो होता है बदलाव का लेंथ का अपॉन ओरिजिनल लेंथ और स्ट्रेस पे। जितना ज़्यादा स्ट्रेस लगाओगे उतना ही ज़्यादा तो स्ट्रेन आएगा। अगर तुम 10 न्यूटन की फोर्स लगाओगे तो शायद एक मीटर से चेंज कर दो लेंथ, और अगर हज़ार न्यूटन की लगाओगे तो शायद 100 मीटर से चेंज कर दो। समझ गए? तो जो भी तुम्हें बदलाव लाना है, खिंचाव लाना है किसी इलास्टिक बॉडी में, वो कैसे दिखाएंगे कि स्ट्रेस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्ट्रेन के, ठीक है। Stress is equal to Y strain. अब ये प्रोपोर्शनैलिटी का कांस्टेंट हट गया और एक वाई आ गया। वाई को बोलते हैं Young's modulus of Young's modulus of elasticity. तो अगर इसको तुम फॉर्मूला बना लो तो यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी का फॉर्मूला क्या बन गया, स्ट्रेन अपॉन स्ट्रेस। यहाँ तक मुझे बहुत अच्छे से आ गया कि यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी का फॉर्मूला क्या है, स्ट्रेन अपॉन स्ट्रेस। तो इलास्टिसिटी का कॉन्सेप्ट मेरे ख्याल से यहाँ तक क्लियर हो गया है, ठीक है। तो इलास्टिसिटी वो नहीं है जो हम समझते हैं, इलास्टिसिटी वो है जो हम आज तक समझ ही नहीं पाए।
हमने किसी चीज़ को खींचा, खींचने पे वो वापस आ गई और हमें पता ही नहीं लगा वो कब वापस आ गई, कितने टाइम में आ गई, उसे इलास्टिसिटी मानेंगे। तो फिजिक्स की लैंग्वेज में कौन ज़्यादा इलास्टिक है? स्टील, ना कि रबड़। ठीक है, अब यूनिट पे ध्यान देते हैं। अभी हमने स्ट्रेन की यूनिट निकाली थी, यहाँ देखो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, और स्ट्रेन की तो कोई यूनिट थी नहीं, तो वो तो मीटर से मीटर कट जाएगा। Strain, stress upon strain, formula सही कर लेना, मैंने थोड़ा गड़बड़ लिख दिया है, वो आएगा स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। ठीक है, तो यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की यूनिट क्या होती है? न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इस पर न्यूमेरिकल भी कर लेते हैं, ठीक है नहीं। अब क्या करा, अब अच्छा कंपेयर कर लेते हैं। मान लिया दो बॉडी का मैंने वो निकाला यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, एक बॉडी की वैल्यू है टू पॉइंट टू टेन की power six newton per metre square, उसका यंग्स मॉडुलस, और एक बॉडी है उसका यंग्स मॉडुलस है वन पॉइंट टू टेन की power six newton per metre square. तो ये ध्यान रखना, जिसका यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी ज़्यादा होगा वो ज़्यादा इलास्टिक होगी। तो इसमें कौन ज़्यादा इलास्टिक है? जिसका यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी ज़्यादा है। किसका ज़्यादा है? पहली बॉडी का। तो Y one greater than Y two, मुझे पता लग गया कि पहला वाला मटेरियल की इलास्टिसिटी क्या है, ज़्यादा। यहाँ तक क्लियर है। तो मैंने लिख दिया मोर इलास्टिक, ठीक है ना, पहला वाला। ठीक है, अब एक न्यूमेरिकल भी कर लेता है जो नीट में पूछा जाता है। लेंथ है मेरी एक मीटर, एरिया एक मीटर स्क्वायर है, और मुझे इसका यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी निकालना है भाई, और फोर्स है टेन की पावर फाइव न्यूटन, एक लाख की फोर्स लगा दी मैंने सीधे हाथ पे इसके, और कितना बदलाव लाया मैं इसकी लेंथ में, एक मीटर का, मतलब एक मीटर की थी और एक मीटर से ही खींच दिया, मतलब मैंने इतनी ज़्यादा फोर्स लगाई कि इसे दो मीटर बना दिया, डबल कर दिया नहीं कर दिया। वो पूछें इसका, वो बता दो यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। तो फॉर्मूला देख लो, फॉर्मूला क्या था, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। अभी मैंने यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ लिख देता है, ध्यान रखना है ना, वो फॉर्मूला सही कर लेना। वो स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन था, तो स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या होता है भाई, फोर्स अपॉन एरिया बताया था शुरुआत में, और स्ट्रेन क्या होता है, डेल्टा एल ओवर एल। दोबारा से वाई का फॉर्मूला क्या होता है, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन, ठीक है, और स्ट्रेस क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया, स्ट्रेन क्या होता है, डेल्टा एल ओवर एल। तो सारी वैल्यू रख देना, जब सारी वैल्यू रख दोगे तो तुम्हारे पास आएगा टेन की power five newton per metre square. मतलब बहुत ही बेहतरीन इलास्टिक मटेरियल है ये, क्योंकि इसकी एक lakh newton per metre square Young's modulus of elasticity की वैल्यू है। यहाँ तक आ गया समझ में, ठीक है। तो इलास्टिसिटी किसी भी मीडियम में हो सकती है, वो सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है और गैस भी हो सकता है। ये मत समझना कि सिर्फ सॉलिड में ही इलास्टिसिटी होती है, पानी में भी तो खिंचाव आता है। पानी को गुब्बारे में भर दो, पानी को दबा सकते हो ना, तो किसको दबा रहे हो, किसको खींच रहे हो, किसकी इलास्टिसिटी देख रहे हो, पानी की। ऐसी गैस के गुब्बारे को दबा सकते हो तो गैस भी इलास्टिक है। हर चीज़ यूनिवर्स की इलास्टिक है अगर उसमें मास है, ठीक है। तो स्पीड ऑफ साउंड वेव, हमें ये तो पता है पहले से कि साउंड क्या है, एक लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है जिसमें पार्टिकल्स और वेव का डायरेक्शन एक ही होता है। अब उसका एक फॉर्मूला हमें यहाँ पे याद करना है कि फॉर्मूला कैसे निकालेंगे लॉन्गिट्यूडनल वेव का, जो कि साउंड वेव है, अगर वो किसी मीडियम में जा रही है, और अगर वो किसी मीडियम में जा रही है तो वो मीडियम या तो सॉलिड होगा या गैस होगा या लिक्विड होगा, और अगर वो ऐसा है तो उसके पास इलास्टिसिटी भी होगी, ठीक है। तो हमारा फॉर्मूला क्या है, V is equal to under root E by rho. फॉर्मूले का डेरिवेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, वैल्यू इंपॉर्टेंट है। जहाँ पे ई क्या हो जाएगा, यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, अगर वो सॉलिड है। बहुत ध्यान से सुनना, हर मीडियम का इलास्टिसिटी का अलग अलग नाम होता है, बट यहाँ पे सॉलिड का नाम होता है यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। तो साउंड की स्पीड किसी भी मीडियम में हो, किसी सॉलिड में हो, तो हम फॉर्मूला क्या लगा देंगे, under root Y upon rho, जहाँ पे वाई है यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। जैसे मान लिया साउंड ट्रेवल करा स्टील में। साउंड सॉलिड में भी ट्रेवल कर सकता है, लिक्विड में भी और गैस में भी। तो अगर वो स्टील में ट्रैवल कर रहा है तो मेरा फॉर्मूला क्या बनेगा? Under root Y by rho, जहाँ पे वाई है यंग्स मॉडल्स ऑफ इलास्टिसिटी और रो क्या है? डेंसिटी स्टील की। तो मुझे इतना समझ आ गया कि मेरा फॉर्मूला क्या है यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी और डेंसिटी का यूज़ करके साउंड की स्पीड निकालने का under root rho by Y by rho, ठीक है। अब हमने ट्रांसफर वेव भी पढ़ी थी। ट्रांसफर वेव क्या होती है? वो वेव जो परपेंडि जिसमें पार्टिकल परपेंडिकुलर डायरेक्शन में वाइब्रेट करते हैं और वेव आगे जाती है। जैसे रस्सी रस्सी को झटकोगे तो वो आगे भागेगी, पर रस्सी तो ऊपर नीचे है। ये ट्रांसवर्स वेव है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे हम एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और ट्रांसवर्स वेव की स्पीड निकालेंगे, ठीक है। तो मैंने क्या करा, एक ब्लॉक पे रस्सी बांधी, पुली से लेके उधर भी एक ब्लॉक बाँध दिया, ध्यान से देखो, करा नहीं करा। और ब्लॉक का वेट नीचे है एम जी, और ब्लॉक में तनाव आ जाएगा, और उस तनाव को जो ऊपर की तरफ आता है उसे टेंशन बोलते हैं, ठीक है। यहाँ तक से समझ आ गया। अब जो फॉर्मूला होता है लॉन्गिट्यूडनल वेव का तो अलग है, E by under root E by rho होता है, जहाँ ई होता है इलास्टिसिटी कांस्टेंट जो कि सॉलिड में यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी कहलाता है, और रो गया डेंसिटी। अब जो यहाँ पे हमारे पास वेलोसिटी का फॉर्मूला है, स्पीड का फॉर्मूला है साउंड का, ट्रांसवर्स वेव की, ट्रांसवर्स वेव की जो मुझे स्पीड निकालनी है उसका फॉर्मूला है under root T by mu. T तो तुम्हें समझ आ गया टेंशन होगी, ठीक है ना। देखो टेंशन कैसे होगी, क्योंकि नीचे वेट लग रहा है एम जी, तो टेंशन ऊपर बराबर ही तो लगेगी, तभी तो वो ब्लॉक रुक पाएगा, ठीक है। तो टेंशन होता है एम जी, एम का मास है वन के जी, जी हो गया नाइन पॉइंट एट, तो कितना आ गया टेंशन नाइन पॉइंट एट न्यूटन, ठीक है। अब म्यू क्या है, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। मास और यूनिट लेंथ के रेशो को बोलते हैं म्यू, जिसे बोलते हैं मास पर यूनिट लेंथ। तो पूरी ये जो रस्सी है यहाँ पे, ये एक मीटर की है और इसका मास भी एक के जी है, तो एक के जी अपॉन एक मीटर, म्यू की वैल्यू क्या आ गई, एक के जी पर मीटर क्यूब। तो अब मैं फॉर्मूले में रख रहा हूँ क्योंकि फॉर्मूला था मेरा under root T by mu, देख लो फॉर्मूला था under root T by mu, तो सारी वैल्यू रख दी तो मेरे पास स्पीड आ गई वेव की, ट्रांसवर्स वेव की under root nine point eight. तो जब तुम इसे छोड़ोगे ब्लॉक को तो इस पर एक वेव सी बन जाएगी धागे पे, उसका फॉर्मूला कितना होगा, under root T by mu. तो यहाँ तक मेरे ख्याल से सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए। इलास्टिसिटी क्या होती है, जो खींचने पे किसी भी मटेरियल की क्या होती है, जो खींचने पे इतनी जल्दी वापस आ गया कि हमें पता ही नहीं चला। तो स्टील ज़्यादा इलास्टिक है रबड़ से। लॉन्गिट्यूडनल वेव का फॉर्मूला क्या होता है, लॉन्गिट्यूडनल वेव का under root E by rho, जहाँ पे है इलास्टिसिटी कांस्टेंट, और सॉलिड में इलास्टिसिटी कांस्टेंट का एक और नाम है यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। और ट्रांसफर वेव की स्पीड निकालने का फॉर्मूला क्या है, धागे पे under root T by mu, जहाँ पे टी क्या है टेंशन, म्यू क्या है मास पर यूनिट लेंथ। समझ आ गया भाई? यहाँ तक कोई डाउट है तो पूछ लेना मेरे से।